हेलो स्टूडेंट, मैं आपका टीचर सुशील और आज के coreldraw के वीडियो में हम सीखेंगे एक लोगो डिज़ाइन करना, जो कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। और इस लोगो को डिज़ाइन करने के लिए हम जो कलर यूज़ करेंगे उसके स्वैचेस भी आप स्क्रीन के टॉप कॉर्नर पर देख सकते हैं। तो सबसे पहले मैं इस लोगो को लॉक कर लेता हूं, जो कि इस लोगो की आउटलाइन है। तो राइट क्लिक करेंगे और लॉक आइकन पर क्लिक करके आप इसे लॉक कर लें, जिससे कि ये बाई मिस्टेक मूव ना हो। उसके बाद मैं यहाँ पर सबसे पहले ये जो लीफ है इसे स्टार्ट करूँगा ड्रॉ करना, और इसके लिए मैं एक सर्कल ड्रॉ करता हूँ। तो सर्कल, परफेक्ट सर्कल ड्रॉ नहीं करना है, आपको थोड़ा सा ओवल ड्रॉ करना है ताकि आप इसकी एजेस को मैच कर सकें। तो अब आप देखेंगे कि इसकी एजेस काफ़ी सही तरीके से मैच हो रही हैं। और इसी की मैं एक डुप्लीकेट कॉपी क्रिएट करता हूँ। शिफ्ट के साथ राइट क्लिक के साथ रिलीज करेंगे, एक डुप्लीकेट कॉपी क्रिएट हो जाएगी। अब मैं इन दोनों सर्कल्स को विंडो सिलेक्शन से सेलेक्ट करता हूँ और आउटसाइड में मूव कर लेता हूँ। यहाँ पर हम इस पर शेपिंग टूल्स यूज़ करेंगे, जो कि आपको स्क्रीन के टॉप कॉर्नर्स पर दिखाई दे रहे हैं। और यहाँ पर एक इंटरसेक्ट टूल है, इस पर क्लिक करेंगे तो जो मिड वाला इंटरसेक्टिंग एरिया है वो अलग से सेलेक्ट होकर आ गया है। जब आप इसे क्लिक एंड ड्रैग करेंगे तो ये इस तरीके से आ गया है, जो कि बिल्कुल सेम हमारी लीफ जैसा ही है। उसके बाद चाहें तो आप इन सर्कल्स को डिलीट कर सकते हैं। अब मैं इस लीफ के अंदर एक कलर फिल कर लेता हूँ। तो आप यहाँ से आई ड्रॉपर चूज़ करके और कलर फिल कर सकते हैं। जैसे कि मुझे ये लाइट ग्रीन कलर इसके अंदर फिल करना है तो मैंने क्लिक कर दिया है और ये कलर यहाँ पर फिल हो गया है। अब आप देखेंगे कि यहाँ पर एक कट भी क्रिएट किया हुआ है और इस कट को क्रिएट करने के लिए मैं सबसे पहले इसकी आउटलाइन को हटा देता हूँ। तो यहाँ पर नो कलर पर राइट क्लिक करेंगे और इसके बाद मैं ड्रॉ करूँगा एक रेक्टेंगल। तो क्लिक एंड ड्रैग करें, इस तरीके से एक रेक्टेंगल ड्रॉ कर लें। इसे मैं सबसे पहले सेंटर अलाइन कर लेता हूँ। विंडो सिलेक्शन करेंगे और सी प्रेस करेंगे, जिससे कि ये सेंटर अलाइन हो जाएगा। अगर आपको इसकी विड्थ ज़्यादा लग रही है तो शिफ्ट की के साथ इन मिड पॉइंट से इस तरीके से क्लिक एंड ड्रैग करेंगे तो दोनों साइड से इक्वल स्केलिंग होती है। तो करीबन कुछ इस तरीके की स्केलिंग करने के बाद मैं इसकी जो आउटलाइन है उसकी थिकनेस थोड़ी कम करता हूँ। देखिए यहाँ पर ऑप्शन दिया हुआ है, तो हेयर लाइन मैं चूज़ करता हूँ और यहाँ पर मुझे एक सेंटर में पॉइंट क्रिएट करना है, जैसे कि एक एरो जैसी शेप क्रिएट हो जाए। तो सबसे पहले आप इसे कन्वर्ट टू कर्व कर लें, उसके बाद शेप टूल लें और यहाँ पर मिड में एक पॉइंट क्रिएट कर लें। डबल क्लिक करेंगे, एक पॉइंट क्रिएट हो जाएगा और इन पॉइंट्स को डिलीट करने के लिए डबल क्लिक करें, इस तरीके से वो डिलीट हो जाएंगे। अब इसके अंदर आप कोई भी कलर फिल कर सकते हैं, जैसे कि मैंने यहाँ पर ब्लैक कलर फिल कर दिया है, आउटलाइन हटा दी है और इस एरिया को कट करने के लिए शिफ्ट के साथ इस पर क्लिक करता हूँ तो ये सेलेक्ट हो गई है और उसके बाद मैं यहाँ पर ट्रिम पर क्लिक करूँगा, जिससे कि ये एरिया जो कॉमन एरिया था वो ट्रिम हो जाएगा। तो इस तरीके से बड़े ही इजी वे में हमने इस लीफ को क्रिएट कर लिया है और इसकी पोजीशन मैं यहाँ सेम इस तरीके से कर देता हूँ। अब हम इसकी जो डुप्लीकेट कॉपीज़ हैं वो बनाएंगे। सबसे पहले मैं यहाँ पर एक सर्कल ड्रॉ कर लेता हूँ जो कि इस फिगर का हेड है और मैं कंट्रोल के साथ इस तरीके से क्लिक एंड ड्रैग करूँगा और जो पर्पल कलर है वो मैं इसके अंदर फिल कर देता हूँ, आउटलाइन कलर हटा देता हूँ और इस तरीके से हमने इसको क्रिएट कर लिया है। यहाँ पर आप जो लीफ देख रहे हैं वो एक सर्कल फॉर्म में है। इसके लिए मैं इस लीफ पर क्लिक करता हूँ और एक बार और क्लिक करेंगे तो रोटेशन वाले ऑप्शंस आपको देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर जो सेंटर पिन है इसे क्लिक एंड ड्रैग करके इस सर्कल के सेंटर में प्लेस कर दें और उसके बाद जब आप क्लिक एंड ड्रैग और राइट क्लिक के साथ क्लिक एंड ड्रैग करेंगे तो इसकी पोजीशन एकदम परफेक्ट आ जाएगी। और इसी स्टेप को रिपीट करने के लिए आप कंट्रोल आर प्रेस करें, जिससे कि ये रिपीट हो जाएगा। आप इसे थोड़ा सा बैक लेके आना चाहते हैं तो इस तरीके से बैक ला सकते हैं और मैं इसको भी थोड़ा सा पीछे ले आता हूँ। इसके बाद हम इन तीनों को शिफ्ट के साथ इस तरीके से क्लिक करके, सॉरी मैंने कंट्रोल प्रेस कर दिया, शिफ्ट के साथ क्लिक करके एक मैं डुप्लीकेट कॉपी क्रिएट करता हूँ और यहाँ पर आपको मिरर करने के ऑप्शंस देखने को मिलेंगे, मिरर हॉरिजॉन्टल और मिरर वर्टिकल। तो मैं हॉरिजॉन्टल पर क्लिक करके इस तरीके से यहाँ मिरर कर देता हूँ तो एकदम परफेक्ट पोजीशन पर ये प्लेस हो गई है। ये शेप क्रिएट हो गई है। उसके बाद मैं एक लीफ की डुप्लीकेट कॉपी यहाँ पर प्लेस करता हूँ और बाकी की जो शेप है इसे एक ग्रुप में प्लेस कर देते हैं। कंट्रोल जी प्रेस करके या राइट क्लिक पर ग्रुप का ऑप्शन आता है, वहाँ से आप प्लेस कर सकते हैं। आप चाहें तो इसे आप राइट साइड में भी मूव कर सकते हैं या अपनी जगह पर भी रखे रहने दे सकते हैं। उसके बाद मैं सबसे पहले इसका कलर चेंज करता हूँ तो डार्क ग्रीन कलर हम इसके अंदर फिल करेंगे और इसकी जो रोटेशन है वो भी थोड़ी सी चेंज करनी पड़ेगी। तो इस तरीके से आप क्लिक एंड ड्रैग करके देखिए इसका पोजीशन यहाँ पर है तो मैं इसको सेंटर में वापस प्लेस कर देता हूँ और इस तरीके से क्लिक एंड ड्रैग करें, थोड़ा सा स्केल डाउन कर लें और इस तरीके से पोजीशन कर लें।
इस तरीके से पोजीशन करने के बाद सेम उसी तरीके से आपको इसकी पोजीशन जो है पिन की सेंटर में रखनी है। सर्कल के सेंटर में इस तरीके से क्लिक करें। पिन को सर्कल के सेंटर में प्लेस करने के बाद मैं इसको क्लिक एंड ड्रैग करके इस तरीके से डुप्लीकेट कॉपी क्रिएट कर देता हूँ। और इसी स्टेप को रिपीट करने के लिए कंट्रोल आर प्रेस करें तो इस तरीके से कॉपी क्रिएट हो जाएगी। उसके बाद चाहें तो आप इसे थोड़ा सा इस तरीके से पोजीशन कर सकते हैं अपने हिसाब से। और इन्हीं की हम एक डुप्लीकेट कॉपी शिफ्ट के साथ क्रिएट कर लेंगे लेफ्ट साइड के लिए। तो हमें केवल दो ही कॉपीज चाहिए, तो हमें केवल इसे और इसे शिफ्ट के साथ सेलेक्ट करना है। क्लिक एंड ड्रैग करेंगे, राइट क्लिक के साथ रिलीज करके कॉपी क्रिएट करेंगे और मिरर हॉरिजॉन्टल पर क्लिक कर देते हैं, जिससे कि ये फ्लिप हो जाएंगे और जूम करके आप इस तरीके से पोजीशन भी कर सकते हैं। तो ये शेप हमारी क्रिएट हो गई है। उसके बाद चाहें तो आप अनग्रुप ऑल करके एक बार ग्रुप कर सकते हैं। तो इस तरीके से हमने इसको क्रिएट कर लिया है, जो कि देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है। अब हम ये जो फिगर है ह्यूमन टाइप की ये क्रिएट करेंगे। इसका हेड तो मैंने पहले ही क्रिएट कर लिया है। अब मैं इसे ड्रॉ करने के लिए पेन टूल यूज़ करूँगा। पेन टूल आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। एक पॉइंट पर हम क्लिक करेंगे। उसके बाद जैसे मुझे यहाँ पर स्मूथनेस चाहिए तो क्लिक एंड ड्रैग, जिस डायरेक्शन में ये फिगर आगे क्रिएट करनी है उसी डायरेक्शन में आपको इसका पॉइंटर रखना है, लेफ्ट या राइट में नहीं रखना है। ये थोड़ा सा प्रैक्टिस से आता है। उसके बाद मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ। जैसे इसकी शेप थोड़ी सी सही नहीं आई है, उसे हम बाद में ठीक करेंगे। Click and drag. First step में जितना आप अपनी जो रेफरेंस इमेज के नज़दीक ड्रॉ कर पाएँ उतनी कोशिश करें, उसके बाद हम उसे बाद में ठीक कर लेंगे। तो ये थोड़ा सा आपको प्रैक्टिस से आएगा, इसके लिए आप पेन टूल के साथ थोड़ा सा टाइम बिताएं। थोड़ी सी प्रैक्टिस के बाद आप इसको यूज़ करना काफ़ी अच्छी तरीके से सीख जाएंगे। और मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ। देखिए जहाँ पर भी आपको एक कर्वेचर स्मूथ क्रिएट करना होता है, उससे पहले या उसके बाद में आप ये पॉइंट क्रिएट करें, तभी इसकी जो स्मूथनेस है वो सही आती है। तो मैंने काफ़ी सही तरीके से इसको क्रिएट करने की कोशिश की है और जो भी इसमें कमियां हैं वो हम बाद में कंप्लीट कर लेंगे। और इन पॉइंट्सों को आप बहुत पास-पास ना बनाएं, अगर आप ज़्यादा पास बना देंगे तो उतनी स्मूथनेस नहीं आती है। इस तरीके से हमने इसको कंप्लीट कर लिया है। बहुत ज़्यादा इसमें चेंजेस की रिक्वायरमेंट नहीं है, लेकिन फिर भी आप चाहें तो इस तरीके से कर सकते हैं। और इन पॉइंटों को ठीक करने के लिए आपको कुछ ऑप्शंस स्क्रीन के ऊपर देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि क्रिस्प नोड। इस पर क्लिक करेंगे तो एक ही डायरेक्शन एक्टिवेट रहती है। तो इस तरीके से आप बड़े ही इजी वे में एक बार में केवल एक ही डायरेक्शन को मॉडिफाई करके अपने कर्वेचर को ठीक कर सकते हैं। उसके बाद हम यहाँ पर आते हैं।
और इसकी लेंथ, इसकी पोजीशन थोड़ी सी यहाँ पर करता हूँ और इस तरीके से। अगर आपको यहाँ पर बीच में एक पॉइंट ऐड करना है तो जब इस तरीके का सिंबल आता है डबल क्लिक करें, पॉइंट ऐड हो जाएगा। उसके बाद क्लिक एंड ड्रैग करें। अ, कुछ लोग बीच में क्लिक एंड ड्रैग करके, अ, जैसे इस तरीके से भी इसको ठीक करने की कोशिश करते हैं। ऐसा नहीं करना चाहिए, नहीं तो दूसरी डायरेक्शन के जो, अ, सेगमेंट हैं उस पर इफ़ेक्ट आ जाता है। तो ऐसा ना करें, एक पॉइंट क्रिएट करें और उस पॉइंट की पोजीशन करें या इसके जो हैंडल्स होते हैं उनको ठीक करके आप इसे सही करने की कोशिश करें। तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा चेंजेस की रिक्वायरमेंट नहीं थी, तो ये हमारी ड्रॉ हो गई है। इसके बाद मैं इसके अंदर ये कलर फिल कर देता हूँ और आउटलाइन को हटा देता हूँ। तो हमारी जो बेसिक स्ट्रक्चर है वो क्रिएट हो गई है और इसे मैं शिफ्ट के साथ क्लिक करके सेंटर अलाइन कर देता हूँ, तो ये सेंटर हो गई है। थोड़ा सा हम ऊपर की तरफ शिफ्ट कर देते हैं जैसा कि इसके अंदर आपको देखने को मिल रहा है। तो ये देखने में काफ़ी ठीक लग रही है। इसके बाद हम ये जो टेक्स्ट है इसे टाइप करेंगे। तो सबसे पहले मैं इसको थोड़ा सा राइट साइड में मूव कर लेता हूँ ताकि हमें सर्कल ड्रॉ करने के लिए स्पेस मिल जाए। क्लिक एंड ड्रैग और चाहें तो आप कंट्रोल के साथ एक परफेक्ट सर्कल ड्रॉ कर सकते हैं। अब देखिए ये वाला जो टेक्स्ट है ये बॉटम वाली एज से लिखा जाएगा और ये टॉप वाली एज से। तो इसके लिए हमें दो सर्कल ड्रॉ करने हैं। एक तो ये वाला सर्कल हो गया, थोड़ा सा बड़ा कर लेता हूँ। इसको हमें इस बॉटम वाली एज से इस तरीके से अलाइन करना है ताकि इसकी पोजीशन टेक्स्ट की एकदम सही आए। और इसी की एक डुप्लीकेट कॉपी हम यहाँ पर इस तरीके से लेके आएंगे। I think इसको थोड़ा सा ओवल क्रिएट करना पड़ेगा इस तरीके से ताकि ये एकदम परफेक्ट आ जाए। तो इन सर्कल्स का यूज़ करके हम इस टेक्स्ट को लिखेंगे और इसे भी अगर आप थोड़ा सा ओवल बनाना चाहें तो इस तरीके से बना सकते हैं ताकि इसकी पोजीशन जो है एकदम परफेक्ट आ जाए। अब मैं इन सर्कल्स को आउटसाइड में मूव करता हूँ और सबसे पहले हम यहाँ पर टेक्स्ट लिख लेते हैं। तो आप डायरेक्ट पाथ के ऊपर भी टेक्स्ट लिख सकते हैं। जब इस तरीके का आइकन आता है, इस तरीके का एक वेव्स बनी आ रही है, तब क्लिक करेंगे तो इसके ऊपर आप टेक्स्ट लिख सकते हैं। तो मैं डायरेक्ट पाथ के ऊपर ही टेक्स्ट लिख लेता हूँ।
जब आप टेक्स्ट लिखेंगे तो वो कुछ इस तरीके से आता है और इसे ठीक करने के लिए आपको यहाँ पर मिरर करने के ऑप्शंस दिए हुए हैं, जैसे कि मिरर वर्टिकल, इस तरीके से मिरर करेंगे तो ये ऊपर की साइड शिफ्ट हो जाएगा, लेकिन अभी ये सही नहीं आ रहा है। इसके लिए एक बार आप मिरर हॉरिजॉन्टल पर क्लिक करें, ये बिल्कुल ठीक आ जाएगा, लेकिन इसकी साइज़ काफ़ी छोटी है और टेक्स्ट के बीच में जो स्पेसिंग देखेंगे वो काफ़ी कम हो गई है। तो इन सारी प्रॉब्लम्स को ठीक करने के लिए आप सबसे पहले शेप टूल पर क्लिक करें और यहाँ से स्पेसिंग इंक्रीज कर सकते हैं जब आपको इस तरीके के सिंबल्स देखने को मिलें। हमने शेप टूल को क्लिक नहीं किया है, देखिए ये सिंबल आ रहे हैं, इस पर क्लिक करेंगे तो स्पेसिंग आप इंक्रीज कर सकते हैं। और फॉन्ट की साइज़ इंक्रीज करने के लिए ऑप्शंस आपको ऊपर ही देखने को मिल जाते हैं, तो यहाँ से क्लिक करके आप साइज़ इंक्रीज कर सकते हैं और बिल्कुल ठीक लग रहा है ये। मुझे लगता है ये वाला टेक्स्ट हमें इस सर्कल के ऊपर लिखना चाहिए था, तो मैं इस पर डबल क्लिक करता हूँ और ये इस तरीके से सेलेक्ट हो गया है। कंट्रोल एक्स पर क्लिक करेंगे, कट हो जाएगा। उसके बाद हम इस वाले पाथ पर आकर कंट्रोल वी से पेस्ट कर देते हैं और इसे हम वापस मिरर कर देते हैं, तो ये इस तरीके से आ गया है। अब हम इस वाले सर्कल का यूज़ करके हैंड क्रॉस लिखेंगे। तो मैं पहले यहाँ क्लिक करता हूँ और कैप्स लॉक ऑन कर लें, हैंड क्रॉस टाइप कर दिया है। इसके बाद मैं इसका फॉन्ट का साइज इंक्रीज करता हूँ और बोल्ड भी कर लेता हूँ। तो करीबन 41 आई थिंक ठीक रहेगा, या थोड़ा बहुत और इंक्रीज करना है, 50 कर देता हूँ मैं यहाँ पर, तो थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा। वैसे अगर आप सेंटर अलाइन करना चाहते हैं तो इस पर जब इस तरीके का सिंबल आता है, क्लिक एंड ड्रैग करें, एक रेड कलर की लाइन अपीयर होती है। जब ये रेड कलर की लाइन अपीयर हो जाए मतलब कि ये सेंटर अलाइन हो गया है और ये इस तरीके से आ गया है। अगर आपको स्पेसिंग इंक्रीज करनी है तो शेप टूल का यूज़ करके आप इस तरीके से स्पेसिंग इंक्रीज भी कर सकते हैं और फॉन्ट की साइज इंक्रीज करने के लिए तो ऑप्शन बाहर दिया हुआ ही है। तो यहाँ से आप जैसे कि 72 करेंगे तो काफ़ी ज़्यादा बड़ा आ रहा है, मैं यहाँ पर 55 कर देता हूँ तो जो कि काफ़ी ठीक रहेगा। अब अगर आप यही टेक्स्ट यूज़ करना चाहते हैं तो यूज़ कर सकते हैं, या जनरली मैं ऐसा करता हूँ कि इसकी एक डुप्लीकेट कॉपी बना लेता हूँ और ये जो टेक्स्ट हमने लिखे हैं इसको हम आउटलाइन में कन्वर्ट कर देते हैं, जो कि आपको राइट क्लिक पर देखने को मिल जाएगा। तो इस तरीके से इन टेक्स्ट को आउटलाइन करने के बाद इनको आप इन सर्कल से अलग कर सकते हैं, जिससे कि आपको अलाइनमेंट में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। इसे आप एक बार ग्रुप बना लें, कंट्रोल जी प्रेस करके, और इन दोनों को आप सेंटर अलाइन कर सकते हैं। तो शिफ्ट के साथ मैं इन दोनों को सेलेक्ट कर लेता हूँ और सी प्रेस करेंगे तो इस तरीके से सेंटर। ओके, ये अनग्रुप था तो हमें इसे ग्रुप कर लेना चाहिए। कंट्रोल जी और दोनों को शिफ्ट के साथ सेलेक्ट करेंगे, सी प्रेस करेंगे तो ये सेंटर अलाइन हो जाएगा। तो इस तरीके से हमने इस लोगो को काफ़ी इजी स्टेप्स के साथ रिक्रिएट कर लिया है। अगर आप इन लाइंस को इसी तरीके से रखना चाहते हैं और टेक्स्ट को कन्वर्ट टू कर्व नहीं करना चाहते हैं तो आप इनका कलर नो कलर के साथ रिप्लेस कर दें, जिससे कि ये लाइन सेम उसी जगह पर रहेंगी। और कभी भी आपको एडिट करना है तो डबल क्लिक करके आप इस टेक्स्ट को एडिट भी कर सकते हैं। और ये लाइंस आपको नॉर्मली इस तरीके से दिखाई नहीं देंगी। इनको देखने के लिए आप view wire frame mode choose कर सकते हैं, जो कि आपको यहाँ पर दिखाई देंगी। तो ये आज का वीडियो था, आई होप आपको पसंद आया होगा। अगर आप इसी तरीके के वीडियोस देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को लाइक कर सकते हैं और दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं। हमने coreldraw के अलावा फोटोशॉप के लिए भी काफ़ी सारे वीडियोस बनाए हुए हैं। फोटोशॉप की playlist और अदर वीडियोस की इन्फॉर्मेशन आपको आई बटन में या इस वीडियो के एंड में देखने को मिल जाएगी। अब हम मिलेंगे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।